हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet brains प्रोवाइड कराता है आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो देर किस बात की, आइए और जुड़िए magnet brains के साथ। आज के सेशन में मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्लास टेंथ की सोशल साइंस की, इकोनॉमिक्स की, बिहार बोर्ड का रोजगार एवं सेवाओं के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, यानी कि अपना MIQ session, most important question वाला सेशन। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं और सेशन को शुरू करने से पहले आप ज्यादा से ज्यादा इस वाले सेशन को लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा हमारे इस वीडियो को शेयर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। <coughs> तो इसमें जो है हम तीन स्टेप में अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। पहला स्टेप क्या होगा, <coughs> यानी कि क्वेश्चन का टाइप जो है, पहला टाइप क्या होगा, अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे। दूसरे टाइप में क्या होंगे, दूसरे टाइप में लघुत्तरीय प्रश्न होंगे। और तीसरे टाइप में क्या होंगे, तीसरे टाइप में जो है अपने अति लघुत्तरीय प्रश्नों, दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। यानी कि अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय, इन तीन चरणों में हम सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जैसा कि आपको पता है और मैं भी बता चुकी हूँ, अति लघुत्तरीय प्रश्नों का उत्तर मैक्सिमम दो लाइन में देना है, लघुत्तरीय प्रश्नों का उत्तर मैक्सिमम चार से छह लाइनों में देना है और दीर्घोत्तरीय प्रश्न का उत्तर जो है दस से बारह लाइंस में देना है। क्लियर हुई ये बात? चलिए तो बढ़ते हैं आगे और क्वेश्चन नंबर वन अति लघुत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न है आपके सामने <coughs> कि भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन प्रमुख क्षेत्रों के नाम आपको बताना है, जो है अर्थव्यवस्था के तीन प्रमुख क्षेत्र कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। ये तीन क्षेत्र जो हैं अर्थव्यवस्था के प्रमुख तीन क्षेत्रों के नाम से जाने जाते हैं। आप सभी को पता होगा कि <coughs> कृषि क्षेत्र जो है, कौन सा क्षेत्र? कृषि क्षेत्र जो है उसको अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। उद्योग क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। उद्योग क्षेत्रों के क्षेत्र के नाम से जाना जाता है द्वितीय क्षेत्र के नाम से, और सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। क्लियर हुई ये बात? चलिए तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है क्या कि अर्थव्यवस्था के तीन प्रमुख क्षेत्र कौन-कौन से हैं? कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र, जिसमें कृषि क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र और सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जो कि अर्थव्यवस्था के प्रमुख तीन क्षेत्रों के नाम से जाने जाते हैं।
क्लियर हुई ये बात? चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। तो अति लघुत्तरीय प्रश्नों में प्रश्न क्रमांक दो है आपके सामने, मानव पूंजी के घटक कौन कौन से हैं? मानव पूंजी के घटक मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ, ठीक है। चलिए तो मानव पूंजी के घटक जो हैं वो इस तरीके से हैं। पांच घटक हैं मानव पूंजी के, शिक्षा और स्वास्थ्य, भोजन, आवास और वस्त्र। ये पांच जो हैं क्या हैं? ये पांच हैं मानव पूंजी के प्रमुख महत्वपूर्ण घटक हैं, जिनके मान जिनके माध्यम से जो है मानव एक संपूर्ण मानव विकसित मानव के रूप में जाना जाता है। यानी कि शिक्षा, स्वास्थ्य, भोजन, आवास और वस्त्र, इनमें से जो आखिरी तीन <coughs> पॉइंट हैं, भोजन, आवास और वस्त्र, इनको क्या कहा जाता है? इनको मूलभूत आवश्यकताओं के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर हुई बात? चलिए <clears throat> तो ये तीन क्या है? रोटी, कपड़ा और मकान, यानी कि भोजन, आवास और वस्त्र जो है मूलभूत आवश्यकताएं हैं। वहीं इनमें दो चीजें और जोड़ दें अपन, शिक्षा और स्वास्थ्य, तो ये मानव पूंजी के पांच घटक जो है बन जाते हैं। ये पांच घटक मानव पूंजी के रूप में जाने जाते हैं। चलिए तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, राष्ट्र क्वेश्चन नंबर थ्री है, तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना कब शुरू की गई थी? कई बार बताया गया है आपको, जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू मैंने पढ़ाए थे, सॉल्व कराए थे, तब भी आपको मनरेगा के बारे में या नरेगा के बारे में बहुत अच्छे से बताया था। तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जिसे <coughs> नरेगा भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जिसे नरेगा भी कहा जाता है, <coughs> नरेगा, और वर्तमान में इसे किस नाम से जाना जाता है? मनरेगा के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे क्या पूछा गया कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना कब शुरू की गई थी? तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना जो है 2005 में शुरू की गई थी। इसके बारे में थोड़ी और डिटेल फिर से जान लेते हैं। तो पहले जब 2005 में ये राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना शुरू की गई थी, इसको जो है नरेगा के नाम से जाना जाता था। बाद में 2009 में नरेगा के नाम से कब? 2005 में, और बाद में <coughs> जो है नरेगा को मनरेगा के नाम से जाना जाने लगा, क्योंकि इसमें महात्मा गांधी का नाम जोड़ दिया गया और इसे जाना जाने लगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जो कि 2009 से अस्तित्व में है। साथ ही साथ इसमें यह जान लेते हैं कि एक मजदूर को 365 में से कम से कम 100 दिनों का रोजगार दिया जाना इसमें आवश्यक है। कितने दिन का रोजगार? 100 दिन का अनिवार्य रोजगार। चलिए <coughs> क्लियर हुई ये बात? तो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जिसे पहले नरेगा के नाम से जाना जाता था, वो 2005 में शुरू हुई, फिर 2009 से इसे मनरेगा के नाम से जाना जाने लगा, जिसका पूरा नाम क्या हो गया? महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। उसके बाद जो है इसमें एक फैक्ट अपन ने देखा कि <coughs> एक व्यक्ति को 100 दिन का अनिवार्य <coughs> रोजगार एक साल में देने का प्रावधान किया गया है। क्लियर हुई बात? चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। भारत की अधिकार अधिकांश जनसंख्या, भारत की अधिकांश जनसंख्या किस क्षेत्र में संलग्न है? आपको बताना है कि भारत की अधिक से अधिक जनसंख्या किस क्षेत्र में संलग्न है? प्राथमिक क्षेत्र में, द्वितीय क्षेत्र में या तृतीय क्षेत्र में? प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र यानी कि उद्योग क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र। इन तीन क्षेत्रों में से भारत की अधिकांश जनसंख्या किस क्षेत्र में स्थित है? तो प्राथमिक अथवा कृषि क्षेत्र में भारत की अधिकांश जनसंख्या संलग्न है। क्लियर हुई ये बात? चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, सेवा क्षेत्र के दो भाग आपसे पूछे गए हैं। याद रखना, सेवा क्षेत्र के भाग आपसे पूछे गए हैं, ना कि भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन भाग आपसे पूछे गए हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन भाग में से जो एक भाग है सेवा क्षेत्र, उसी सेवा क्षेत्र के अन्य दो भाग आपसे पूछे जा रहे हैं। तो वो अन्य दो भाग जो है यानी कि सेवा क्षेत्र के दो भाग कौन कौन से हैं? तो सेवा क्षेत्र के दो भाग हम जानते हैं, एक सरकारी सेवा क्षेत्र है और एक गैर सरकारी सेवा क्षेत्र है। सरकारी सेवा क्षेत्र क्या होता है? <coughs> तो सरकारी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत सरकार आपको काम देती है और उस काम के बदले आपको मासिक वेतन दिया जाता है। उसके बाद गैर सरकारी सेवा क्षेत्र क्या कहलाता है? गैर सरकारी सेवा क्षेत्र जो है सरकारी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आते, इसमें लोगों को रोजगार देने का काम निजी क्षेत्र का होता है और उनको मासिक वेतन या भत्ता यानी कि सैलरी और अलाउंस जो है गैर सरकारी क्षेत्र या निजी क्षेत्र के द्वारा ही दिया जाता है। चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। अति लघुत्तरीय प्रश्न में क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने, मनुष्य की न्यूनतम आवश्यकताएं कौन-कौन सी हैं? मनुष्य की न्यूनतम आवश्यकताओं के बारे में आपको बताना है। बहुत ही आसान सा सवाल है। मनुष्य की तीन जो है आवश्यकताएं मूलभूत आवश्यकताएं हैं, या मनुष्य की तीन न्यूनतम आवश्यकताएं होती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, यानी कि भोजन, आवास और वस्त्र। इन्हीं में, इन्हीं में अगर दो को और ऐड कर दिया जाए, वो दो कौन सी हैं? वो दो कौन कौन सी हैं? एक तो हो गई आपकी शिक्षा और दूसरी हो गई आपकी स्वास्थ्य। अगर इन दो को और ऐड कर दिया जाए तो ये, ये पांच मिलके क्या हो जाते हैं? ये पांच मिलके हो जाते हैं मानव पूंजी के पांच घटक।
क्या हो जाते हैं? मानव पूंजी के घटक हो जाते हैं। क्लियर हुई बात? तो क्वेश्चन क्या था कि मनुष्य की न्यूनतम आवश्यकताएं कौन-कौन सी हैं? तो मनुष्य की तीन आवश्यकताएं मूलभूत होती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। उसमें अगर इन दो को और ऐड कर दिया जाए, यानी कि शिक्षा और स्वास्थ्य, तो ये पांचों मिलके क्या कहलाती हैं? यानी कि भोजन, आवास और वस्त्र, साथ में शिक्षा और स्वास्थ्य, ये मिल जाएं तो मानव पूंजी के पांच घटक जो है आपके बन जाते हैं। क्लियर हुई ये बात? चलिए, तो इस क्वेश्चन के माध्यम से हमने तीन मूलभूत आवश्यकताएं और पांच मानव पूंजी के घटकों के बारे में जाना। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने, भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित कर दिया है? ठीक है, ये क्वेश्चन कहाँ से निकल के आया है? ये क्वेश्चन आपने संविधान में पढ़ा होगा। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन की चर्चा क्यों करी गई है? क्योंकि यहाँ पे बात करी गई है शिक्षा की। शिक्षा क्या है? शिक्षा क्या है? शिक्षा है मानव पूंजी का घटक, मानव पूंजी का महत्वपूर्ण घटक है, इसलिए यहाँ पे अर्थशास्त्र में इसकी चर्चा की गई। तो भारत सरकार ने, भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित किया है? तो चलिए देखते हैं। तो प्राथमिक शिक्षा को भारत सरकार ने प्राथमिक शिक्षा को जो है मौलिक अधिकार घोषित किया है कि हर व्यक्ति के पास प्राथमिक शिक्षा ग्रहण करने का तो अधिकार ही है और सरकार स्वयं अपनी तरफ से मुफ्त में हर व्यक्ति को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराएगी। क्लियर हुई ये बात? चलिए <coughs> बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। यहाँ से आपके शुरू हो जाते हैं लघुत्तरीय प्रश्न। तो लघुत्तरीय प्रश्नों का आंसर आपको कितने शब्दों में देना है? लघुत्तरीय प्रश्नों का आंसर जो है आपको चार से छह लाइंस में देना है। ठीक है, मिनिमम चार मैक्सिमम छह में देना है। तो सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़े पांच सेवा क्षेत्रों के नाम आपको बताना है। सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़े पांच सेवा क्षेत्रों के नाम आपको बताना है। <coughs> सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, IT, information technology या सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़े पांच सेवा क्षेत्रों के नाम आपको बताना है। तो पहली बात है टेलीफोन। टेलीफोन से आप कहीं भी दूर स्थित व्यक्ति को फोन कर सकते हैं। फैक्स पहले होता था, अभी भी होता है, आप फैक्स कर सकते हैं। इंटरनेट बिल्कुल संचार का माध्यम है, सूचना प्रौद्योगिकी से ही जुड़ा है। उसके बाद मोबाइल फोन सूचना प्रौद्योगिकी से ही जुड़ा है। उसके बाद टेलीविजन यानी कि टीवी आपका किससे जुड़ा है? सूचना प्रौद्योगिकी से ही जुड़ा है। तो ये पांच क्षेत्र जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़े पांच क्षेत्र हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। अब पूछा गया है आपको गैर सरकारी सेवा किसे कहते हैं, यानी कि सेवा क्षेत्र के जो दो भाग होते हैं, सेवा क्षेत्र के दो भाग मैंने आपको कौन-कौन से बताए थे, एक सरकारी सेवा क्षेत्र और दूसरा मैंने आपको बताया था गैर सरकारी सेवा क्षेत्र। तो उन्हीं में से एक आपसे पूछा गया है कि इस गैर सरकारी सेवा क्षेत्र किसे कहा जाता है। चलिए ये है इसका आंसर। इस आंसर को अपन एक बार बहुत अच्छे से देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि सरकारी सेवा से इतर सेवाएं, यानी कि सरकारी सेवा से अलग सेवाएं, हाँ इतर का <coughs> अर्थ है अलग, यानी कि इससे परे, इनसे अलग, सरकारी सेवा से अलग सेवाएं आम नागरिकों द्वारा खरीदी जाती हैं और वे गैर सरकारी सेवा कहलाती हैं। यानी कि सरकारी सेवा के अलावा और बाकी की जो सेवाएं हैं जो आम नागरिक उपयोग करते हैं उन सेवाओं का वो क्या कहलाती हैं, गैर सरकारी सेवा कहलाती हैं। उसके बाद <coughs> कृषि क्षेत्र में काम करना पूर्णतः गैर सरकारी सेवा है, बिल्कुल है। सरकार का इसमें क्या मतलब, क्या एक खेती करने वाला सरकारी सेवा कर रहा है? बिल्कुल नहीं कर रहा। तो सेवा क्षेत्र, सॉरी कृषि क्षेत्र जो है, कृषि क्षेत्र जो है पूरी तरीके से गैर सरकारी सेवा है, ठीक है। उसके बाद इसी प्रकार इसी इसी प्रकार निजी कल कारखानों में, यानी कि निजी क्षेत्र के जो उद्योग हैं, इंडस्ट्रीज हैं या कारखाने हैं, तो निजी कल कारखानों में काम करना तथा स्वरोजगार चलाना, यानी कि खुद का कोई रोजगार हो, खुद की कोई दुकान हो, खुद की कोई कंपनी हो, खुद का एक उद्योग हो, इत्यादि सब गैर सरकारी सेवाएं हैं। उसके बाद हम बात करें परिवहन की, तो बस, ट्रक, टैक्सी जैसी यातायात सेवाएं तथा किसी डॉक्टर द्वारा निजी क्लिनिक चलाना, ये सब क्या है, गैर सरकारी सेवा है। अब जैसे यहाँ पे क्लिनिक की बात करी गई, डॉक्टर की बात करी गई, <coughs> तो स्वास्थ्य की कैटेगरी में ये बातें आती हैं। तो स्वास्थ्य जो है सरकारी क्षेत्र और गैर सरकारी क्षेत्र दोनों में आता है। कैसे आता है? क्योंकि स्वास्थ्य जो है, स्वास्थ्य क्षेत्र जो है सरकारी हॉस्पिटल भी होते हैं, सरकार स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्य अभियान चलाती है, कैंप लगाती है, नई नई योजनाएं चलाती है। कुछ योजनाएं तो ऐसी चलाई गई हैं कि जिनके माध्यम से बड़ी से बड़ी बीमारियों का इलाज भी बहुत ही कम पैसों में हो जाता है। तो स्वास्थ्य एक ऐसा क्षेत्र है जो सरकारी क्षेत्र में भी काम करता है और निजी क्षेत्र में भी काम करता है। तो क्लियर हुई ये सब बातें कि गैर सरकारी सेवाएं क्या हैं और कौन-कौन सी सेवाएं जो हैं गैर सरकारी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। <coughs> बताना है आपको लघुत्तरीय प्रश्न में ही कि मंदी का असर भारत में क्या पड़ा।
मंदी का असर जो आधुनिक विश्व में मंदी का असर है, उसका असर भारत में क्या पड़ा, क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ा या फिर नकारात्मक प्रभाव पड़ा? तो चलिए जानते हैं आगे। <coughs> मंदी का असर भारत में पड़ा, ठीक है, ये नहीं कहा जा सकता कि नहीं पड़ा, लेकिन कैसे पड़ा? तो मंदी का असर भारत में पड़ा किंतु बहुत ही कम। अब यहाँ पे एक बात बहुत ही ध्यान देने लायक है, आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि मंदी का असर भारत में क्या पड़ा। आपसे ये नहीं पूछा गया कि मंदी का असर भारत में नकारात्मक किस तरीके से पड़ा, या फिर आपसे पूछा गया कि भारत में मंदी का असर नकारात्मक रूप सकारात्मक रूप से किस तरीके से पड़ा। ना यहाँ पे नकारात्मक बात पूछी गई है, ना यहाँ पे सकारात्मक बात पूछी गई है। यहाँ पे सिर्फ पूछी गई पूछा गया है कि मंदी का असर भारत में क्या पड़ा। तो आपको ऐसे क्वेश्चन के आंसर की शुरुआत जो है बहुत ही सकारात्मक यानी कि पॉजिटिवली करना है। क्लियर हुई ये बात? यही काम हमने यहाँ पर भी किया है। पहले तो हमने लिखा कि मंदी का असर जो है भारत में पड़ा है, लेकिन बहुत ही कम पड़ा है। कैसे? इसका कारण ये है। अब मंदी का असर भारत में कम कैसे पड़ा, अब इसके बारे में हम बताएंगे। तो इसका <coughs> कारण है कि भारत का पूंजी बाजार काफी मजबूत अवस्था में है। एक बात हो गई कि भारत का पूंजी बाजार काफी मजबूत अवस्था में है। दूसरी बात करें दूसरी बात करें तो यहाँ के इंजीनियर आज बाह्य स्रोती बने हुए हैं। बाह्य स्रोती यानी कि आउटसोर्सिंग। बाह्य स्रोती का यहाँ पे क्या मतलब है? आउटसोर्सिंग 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 यानी कि आउटसोर्स यानी बाह्य स्रोतों के माध्यम से अपना पैसा कमाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बीपीओ का एग्जाम एग्जाम्पल दिया था, यानी कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग के माध्यम से जो है अपना पैसा कमा लेते हैं। दूसरी बात, विदेशों में इनकी सेवा की काफ़ी मांग है, यानी कि भारत के इंजीनियर्स की विदेशों में सेवा की काफ़ी मांग है। साथ ही साथ सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी के क्षेत्र में भी भारत बहुत आगे है। इन्हीं सब कारणों के कारण, इन्हीं सब कारणों के से भारत का आधारभूत ढांचा कमजोर रहने के बावजूद भी, क्योंकि भारत का आधारभूत ढांचा जो है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है कमजोर है, इसी कारण अभी भी हम विकासशील देशों की श्रेणी में आते हैं, ना कि विकसित देशों की श्रेणी में। लेकिन यहाँ पे कारण क्या-क्या बताए गए हैं कि विश्व में आर्थिक मंदी होने के बाद भी भारत पर इसका कम असर पड़ा। क्यों पड़ा? क्योंकि यहाँ के इंजीनियर बाहर स्रोती हैं, आउटसोर्सिंग से अपना जो है रोजगार चला लेते हैं। भारत का पूंजी बाजार काफी मजबूत है, विदेशों में यहाँ के इंजीनियर्स की काफी मांग है, सूचना प्रौद्योगिकी में भारत आज बहुत आगे है और इन्हीं सब कारणों से आज जो है भारत की आधारभूत संरचना कम होने के बावजूद भी इन कारणों के चलते विश्व में आई आर्थिक मंदी का प्रभाव मतलब विश्व पर तो पड़ा, लेकिन भारत पर बहुत ही कम पड़ा। क्लियर हुई ये बात? लेकिन केंद्रीय सरकार के, लेकिन केंद्रीय सरकार के गैर जिम्मेदार निर्णयों के कारण इनका असर जो है भारत पर पड़ा, ना कि मंदी के कारण पड़ा। ये बात समझ में आई? यानी कि हमारे पास इतनी सारी चीजें हैं कि उन चीजों के कारण भारत पर आर्थिक मंदी का असर पड़ा, लेकिन कम पड़ा। और वो असर भी क्यों पड़ा? वो असर पड़ा केंद्र सरकार के गैर जिम्मेदार निर्णयों के कारण पड़ा, ना कि ना कि भारत के तीनों क्षेत्रों के कारण पड़ा। अगर भारत की सरकार कृषि क्षेत्र, <coughs> उद्योग क्षेत्र और तीसरा क्षेत्र कौन सा है अपना, तीसरा क्षेत्र जो कि सेवा क्षेत्र है, यानी कि भारत की सरकार अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों पर पर्याप्त ध्यान दे, भारत में जितने भी संसाधन हैं उनका समुचित प्रयोग करे, अच्छे से अच्छा प्रयोग करे और अपनी आधारभूत संरचना जो है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको मजबूत करे, तो हम भी एक विकसित देशों की श्रेणी में शामिल हो सकते हैं। तो ये बात क्लियर हुई कि भारत में, भारत में जो है वैश्विक मंदी का असर भारत में कितना पड़ा और कम पड़ा तो कम क्यों पड़ा। क्लियर हुई ये बात? चलिए तो बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। <coughs> अब, अब आपसे पूछा गया है, लघुत्तरीय प्रश्न ही है कि वैश्वीकरण का सेवा क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा। वैश्वीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन का, ग्लोबलाइजेशन का सेवा क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा, ग्लोबलाइजेशन का सेवा क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा। चलिए तो इसको जानते हैं कि वैश्वीकरण के जरिए सेवा क्षेत्र कितना डेवलप हुआ, कितना नहीं हुआ, क्या प्रभाव पड़ा, सकारात्मक प्रभाव पड़ा या फिर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। तो वैश्वीकरण का सेवा क्षेत्र पर यह प्रभाव पड़ा कि अपनी सेवा बेचने वालों को अपने देश के अलावा विश्व के अन्य देशों में भी काम मिलने लगा है। कैसे? अपनी सेवा बेचने वालों को देश के अलावा विश्व के अन्य देशों में भी काम मिलने लगा है। और ये बात कैसे सफल हुई कि यहाँ के लोग दूसरे देशों में जाके काम करने लगे? वो पॉसिबल हुआ कैसे, वो संभव हुआ कैसे? वैश्वीकरण के माध्यम से। क्योंकि वैश्वीकरण की परिभाषा क्या कहती है? वैश्वीकरण की परिभाषा कहती है कि जब विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्थाएं एक दूसरे के साथ जो है आर्थिक गतिविधियां करने लगे तो उस स्थिति को जो है वैश्वीकरण कहा जाता है। यानी कि दो या दो से अधिक देशों के बीच माल और सेवाओं का आयात और निर्यात होने लगे तो वो कंडीशन क्या कही जाती है? वो कंडीशन कही जाती है वैश्वीकरण की स्थिति के नाम से जानी जाती है। तो वैश्वीकरण का सेवा क्षेत्र पर यहाँ पे आपसे प्रभाव पूछा गया है। तो वैश्वीकरण का सेवा क्षेत्र पर यह प्रभाव पड़ा कि अपनी सेवा बेचने वालों को अपने देश के अलावा विश्व के अन्य देशों में भी काम मिलने लगा। आगे देखें, लोगों को दूसरे देशों में जाकर रोजगार करने या रोजगार प्राप्त करने का खुला अधिकार प्राप्त हो गया। कैसे? वो चीज कैसे हुई? वैश्वीकरण की प्रक्रिया भी कैसे सार्थक मानी जाती है? वो मानी जाती है उदारीकरण के माध्यम से। क्योंकि उदारीकरण क्या होता है? उदारीकरण में क्या होता है? उदारीकरण में व्यापारिक प्रतिबंध हटा दिए जाते हैं, व्यापार और सेवाओं पर से प्रतिबंध हटा दिए जाते हैं। तो जब व्यापार और सेवाओं पर से प्रतिबंध हटाए तब तो वैश्वीकरण हुआ, तब तो विश्व की अर्थव्यवस्थाएं मिली और एक दूसरे से आर्थिक गतिविधियां करने लगी। <coughs> आगे देखें कि विकसित देशों में भी भारतीय मूल के वैज्ञानिकों को काम करने का मौका मिल गया। यानी कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, अमेरिका इंग्लैंड जैसी कंट्री है, अमेरिका इंग्लैंड जैसे देश हैं या राष्ट्र हैं, उनमें भी उनमें भी भारतीय मूल के वैज्ञानिक यानी कि भारत के वैज्ञानिकों को काम करने का मौका मिला है वैश्वीकरण के कारण ही। भारतीय वैज्ञानिक जो हैं तीव्र बुद्धि वाले तथा कम वेतन पर भी अच्छा काम करके विदेशों में अपनी जगह बनाने में पूरी तरह से सफल होने लगे हैं। अब आपने बहुराष्ट्रीय कंपनियों का उदाहरण जो है मैंने दिया था, आपको वो याद होगा। तो बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है किसी दूसरे देश में जाके क्यों माल का उत्पादन कर रही है, दूसरे देशों में क्यों अपनी सेवाएं दे रही है? क्योंकि वहां पे उनको सस्ते में सस्ते में रॉ मटेरियल यानी कि कच्चा माल भी मिल रहा है, साथ ही साथ सस्ती श्रम शक्ति भी वहां पे उपलब्ध है। तो ओवरऑल उनकी अपने प्रोडक्ट को बनाने में, अपनी कंपनी चलाने में जो है कम लागत आती है और मुनाफा यानी कि प्रॉफिट ज़्यादा होता है। तो ठीक इसी तरीके से वही बात यहाँ पर भी लागू होती है, किस तरीके से कि भारतीय वैज्ञानिक जो है तीव्र बुद्धि वाले हैं और कम वेतन पर भी ज़्यादा काम, अच्छा काम विदेशों में करके अपनी जगह बना लेते हैं। तो जब विदेशियों विदेशों को यानी कि विकसित राष्ट्रों को, विकसित देशों को, अमेरिका इंग्लैंड जैसे दुनिया के जो विकसित देश हैं उन देशों को सस्ती श्रम शक्ति उपलब्ध होगी और अच्छी बुद्धि वाले व्यक्ति काम करेंगे, अच्छे वैज्ञानिक उनके यहाँ कम वेतन पर काम करेंगे, तो वो क्यों नहीं उनको नौकरी देंगे। तो ये सारी चीजें किसके परिणाम से सफल हो पाई? वैश्वीकरण के कारण ही ये सारी चीजें सफल हो पाई। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वैश्वीकरण का सेवा क्षेत्र पर बहुत ही सकारात्मक प्रभाव पड़ा है। क्लियर हुई ये बात? चलिए <coughs> क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपके सामने कि आर्थिक संरचना का क्या महत्व है। आपको बताना है आर्थिक संरचना का क्या महत्व है। अब जिन संरचना से उत्तर की तरफ ध्यान दें, हम जानेंगे आर्थिक संरचना का महत्व, जानेंगे कि जिन संरचना से देश के आर्थिक विकास में सहायता मिलती है उसे आर्थिक संरचना कहते हैं।
किस संरचना से? जिस संरचना से देश के आर्थिक विकास में सहायता मिलती है उसे आर्थिक संरचना कहा जाता है। उसके बाद इस क्षेत्र में वित्तीय संस्थाओं का अधिक महत्व है। वित्तीय संस्थाएं यानी कि बैंकिंग सेवाएं, अपन ने वित्तीय क्षेत्र की संस्थाओं के बारे में पढ़ा था, हमारी वित्तीय संस्थाओं के बारे में पढ़ा था। आपका बिहार बोर्ड का ही एक चैप्टर है, उसमें हमने वित्तीय संस्थाओं को बहुत अच्छे से जाना था। तो इस क्षेत्र में वित्तीय संस्थाओं का भी महत्व है, किसमें? आर्थिक संरचना में। तो बैंकिंग सेवा जो है एक वित्तीय सेवा है, तो बैंकिंग सेवा इसमें सबसे ऊपर है। जितनी भी वित्तीय सेवाएं हैं यानी कि फाइनेंशियल सर्विस है, उसमें बैंकिंग सर्विस सबसे ऊपर है। इनके अलावा राष्ट्रीय तथा राज्य स्तरीय वित्त निगम भी है, बिल्कुल है, वित्त आयोग भी बनाया गया है। इन सबके केंद्र में रिजर्व बैंक का स्थान सर्वोपरि है, यानी कि जितनी भी वित्तीय सेवाएं हैं, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर हो, चाहे वो राष्ट्रीय या राज्य स्तर का वित्त निगम यानी कि फाइनेंस कॉरपोरेशन हो या फिर फाइनेंस कमीशन हो, उन सब में सबसे टॉप पर कौन है? बैंकों का बैंक जिसे कहा जाता है RBI, reserve bank of India का स्थान सबसे ऊंचा है। यह सभी वित्तीय संस्थाओं पर नजर रखता है। तो आर्थिक संरचना का महत्व जो है आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से आर्थिक संरचनाएं जो हैं पूर्णता को प्राप्त करती हैं। क्लियर हुई ये बात? तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। और तेरहवां क्वेश्चन जो है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आपका पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि भारत विश्व को सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात कैसे है? उदाहरण सहित आपको बताना है। भारत विश्व को सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात कैसे है, उदाहरण सहित समझाइए। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। <coughs> देखें इसमें कि भारत जो है विश्व को एक अच्छा सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात है। भारत एक ऐसा देश है जहां प्राचीन धरोहरों की एक श्रृंखला है। ठीक है, अब हम देखें इसके अलावा श्रीनगर, शिमला, नैनीताल, ऊटी, मनाली आदि अनेक ऐसे स्थान हैं जहां पर्यटक खिंचे हुए आते हैं। बिल्कुल क्लियर हुई ये बात। तो भारत जो है विश्व को सेवा प्रदाता के रूप में कैसे विख्यात है इसके बारे में हम जान रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन लिखेंगे और उसमें ये लिखेंगे कि भारत को एक, भारत विश्व को एक अच्छे सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात है। भारत एक ऐसा देश है जहां प्राचीन धरोहरों की श्रृंखला है और उन्हीं धरोहरों की श्रृंखला के माध्यम से विदेशी पर्यटक जो है हमारे यहाँ खिंचे चले आते हैं। इसके अलावा आप देखें तो श्रीनगर, शिमला, नैनीताल, ऊटी, मनाली आदि ऐसे स्थान है जहां पर्यटक चले आते हैं। तो उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि हम भारत को अपनी, भारत के व्यक्ति जो है विदेशियों को अपनी सेवाएं दे रहे हैं, उसके बदले में हमें विदेशी मुद्रा की प्राप्ति भी हो रही है।
तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे भारत को सेवा प्रदाता के रूप में कैसे जाना जाता है। उसमें हमने देखा कि श्रीनगर, शिमला, नैनीताल, ऊटी, मनाली आदि अनेक ऐसे स्थान हैं जहाँ पे पर्यटक खिंचे चले आते हैं और भारत जो है इनको अपनी सेवाएं देता है और बदले में बदले में इन विदेशियों से हमें विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। तो यहाँ से हमें क्या हो रहा है, जब विदेशी मुद्रा की हमें प्राप्ति हो रही है तो हमें प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि विदेशी मुद्रा का यानी कि विदेशी करेंसी का मूल्य जो है भारत के रुपया से कहीं अधिक ज़्यादा ही है। ठीक है, फिर उसके बाद हम देखें कि भारत में कुछ ऐसे राज्य भी हैं जो अपने अपने क्षेत्र में विश्व में अकेले हैं। किस तरीके से, जैसे कि भारत में राजस्थान जो है, राजस्थान जो है रेगिस्तान के रूप में विख्यात है, मरुभूमि यानी कि रेगिस्तान, वहां पे ऊंट पाए जाते हैं। तो भारत में जो है राजस्थान एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जो मरुभूमि यानी कि रेगिस्तान के रूप में विख्यात है और वहां पे ऊंट। और केरल में हाथी, केरल एक ऐसी जगह है जहां पे हाथी बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। वहां का पेरियार राष्ट्रीय उद्यान जो है वो सिर्फ और सिर्फ हाथियों के लिए विख्यात है। तो ऐसी कई सारी विश्व धरोहरें धरोहरें यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं भारत में उपलब्ध हैं, जिसकी वजह से विदेशी पर्यटक भी हमारे यहाँ घूमने के लिए चले आते हैं। उसके बाद हम देखें कि इन स्थानों पर इन स्थानों पर विश्व के कोने कोने से जो पर्यटक आते हैं, पहले तो उन्हें यातायात की सुविधा चाहिए, तो हम यातायात की सुविधा भी उन्हें देते हैं। जो भारत में हर प्रकार के यातायात के साधन मौजूद हैं, चाहे वो हवाई यात्रा हो, सड़क यात्रा हो, रेल यात्रा हो या फिर या फिर जल यातायात हो, तो सारे जितने यातायात के माध्यम होते हैं या यातायात के आ, साधन होते हैं, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन के जितने भी माध्यम हैं वह वो सारे ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम भारत में उपलब्ध हैं। तो इस तरीके से हम विदेशी पर्यटकों को जो है सारे यातायात के साधन भी उपलब्ध कराते हैं। उसके बाद देखें कि देश की अधिक संख्या के लोग इन सेवाओं को प्रदान करने के लिए तत्पर रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि विदेशी पर्यटकों से ज्यादा मात्रा में पैसा उनके पास आएगा। यातायात के अलावा जो है हम उन्हें संचार के साधनों भी संचार के साधन भी प्रोवाइड कराते हैं। यानी कि यातायात के अलावा हमारे यहाँ संचार के साधनों की भरमार है। आप जहाँ देखें वहाँ पे आईएसटी बूथ जो है आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ सबके हाथ में मोबाइल तो होता ही है, ये तो पुरानी बात हो गई, लेकिन आईएसटी के रूप में संचार के साधन भी उपलब्ध हैं। यहाँ तक कि सड़कों के किनारे चाय की दुकानें, ढाबा या छोटे-छोटे जनरल स्टोर जैसी दुकानों पर भी ये सेवा उपलब्ध है। किस तरीके से उपलब्ध है? डिजिटल पैसा ट्रांसफर करने की, डिजिटल मनी ट्रांसफर करने की, कैसे, किस तरीके से है? आप चाहे चाय की दुकान पर जाएं, सब्जी की दुकान पर जाएं, किराने की दुकान पर जाएं, खाने पीने के लिए किसी रेस्टोरेंट में जाएं, ढाबा पे जाएं, तो <coughs> तो इस तरीके से जो है वहां पे आज के डिजिटल युग में, जैसे कि भारत की कल्पना, भारत को डिजिटली बनाने की कल्पना की गई है, डिजिटल युग की कल्पना की गई है, तो वो सारी सेवाएं, चाहे वो सेवाएं परिवहन के रूप में हो, चाहे वो सेवाएं जो हैं दूरसंचार के माध्यम से हो, चाहे वो डिजिटल पैसा ट्रांसफर करने के मामले में हो, वे सारी सेवाएं जो हैं भारत में उपलब्ध हैं। अब यहाँ पे देखें कि इन स्थानों से, इन स्थानों से कोई विश्व के किसी कोने में बात कर सकता है और संवाद संपर्क कायम कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। इस काम के लिए मोबाइल फोन हाथ में लिए घुमा भी जा सकता है। क्लियर हुई ये बात? तो किस तरीके से भारत जो है सेवाएं दे रहा है। <coughs> भारत में इन विदेशी पर्यटकों को ठहरने के लिए स्थान स्थान पर होटल और मोटरों की भरमार है। आज की उदारवादी नीतियों के कारण पर्यटन होटलों में जाना, रहना, खाना, घूमना फिरना, सैर सपाटा, भ्रमण आसान हो गया है। ये बात हुई क्लियर। चलिए आगे बढ़ें, आगे देखें कि खरीदारी और अस्पतालों में चिकित्सा सेवा की भी कमी नहीं है। यानी कि आप भारत के बाजार देखें तो आपको खरीदारी की भी कमी महसूस नहीं होगी। अस्पतालों की बात करें तो वहां भी चिकित्सा सेवा की कमी नहीं है और ये सेवाएं हर नगर और हर महानगर में बहुतायत से उपलब्ध हैं, चाहे वो किस तरीके का भी शहर हो। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत विश्व को सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात है। इससे विदेशी मुद्रा आती है, यानी कि जब विदेशी पर्यटक हमारे यहाँ आएंगे तो क्या होगा, वो जहां भी जिस चीज की भी सेवा हमसे लेना चाहेंगे उसके बदले में आपको करेंसी देंगे, मुद्रा देंगे, और उनकी मुद्रा, उनकी करेंसी, विदेशी मुद्रा या फॉरेन करेंसी का जो मूल्य है भारत के रुपया से कई अधिक रुपया ज्यादा ही है। तो वहां से क्या हो रहा है, जब विदेशी मुद्रा आ रही है जिससे अंतर्राष्ट्रीय बाजार से आवश्यकता की वस्तुएं आयात की जा सकती हैं। आए दिन विदेशी मुद्रा के भाव बढ़ते ही रहते हैं। अब यहाँ पे आप समझने की कोशिश करना कि विदेशी मुद्रा हमारे यहाँ आ रही है, साथ ही साथ हमें भी विदेशों से सेवाएं प्राप्त करनी है, विदेशों से माल सप्लाई कराना है, यानी कि हम अपनी सेवाएं जो हैं एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो वहाँ से भी हमें दूसरी सेवाएं इंपोर्ट करानी है। तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, उसके लिए सबसे पहले कि भारत देश में ही हम सेवाएं उपलब्ध कराएं, तब तो विदेशी व्यक्ति यहाँ की सेवा लेंगे और यहाँ करेंसी देंगे। अगर विदेशी व्यक्ति यहाँ ना आए, यहाँ की सर्विसेज ना लें, तो उनकी करेंसी कैसे आएगी, जबकि उनकी करेंसी का मूल्य हमारे यहाँ के रुपया से ज़्यादा है। और सिर्फ यदि हम उनकी ही सेवाएं लेंगे तो हमारा रुपया तो बहुत छोटा है, मतलब डॉलर के मुकाबले तो रुपये की वैल्यू कम है, तो हमारे देश की मुद्रा जो है दूसरे देश में जाती रहेगी और ज़्यादा क्वांटिटी में जो है, यानी कि महंगे दाम पर हमें उनकी सेवाएं लेनी पड़ेंगी <coughs> और उनकी सेवाओं का हमारी सेवाओं का लाभ हम उन तक नहीं पहुंचा पाएंगे और उनकी विदेशी मुद्रा का लाभ भी हम नहीं ले पाएंगे। तो यहाँ पे इस चीज़ का बैलेंस कैसे बनाया जा सकता है, इस चीज़ के बैलेंस को बनाने के लिए ही निर्यात और आयात की व्यवस्था करी गई है, ताकि विदेशी मुद्रा आए भी, साथ ही साथ अगर हम दूसरे देशों से कुछ सामान ले रहे हैं, दूसरे देशों से कुछ माल सप्लाई करा रहे हैं, आयात या इंपोर्ट करा रहे हैं, तो, तो जो है हम भी उनका मूल्य चुकाने में सक्षम हों। क्लियर हुई ये बात? तो किस तरीके से भारत जो है विश्व को सेवा प्रदाता के रूप में विख्यात है, ये बात आप जान चुके होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, उसमें आपसे पूछा गया है कि सेवा क्षेत्र में सरकारी प्रयास क्या किए गए हैं। अब सरकार ने सेवा क्षेत्र में क्या-क्या सरकारी प्रयास किए हैं उनका वर्णन करना है। तो चलिए फटाफट से उसको देख लेते हैं। <coughs> जब देश या राज्य की सरकारें अपने नागरिकों को काम के बदले मासिक वेतन देती हैं, सबसे पहले अपन एक परिभाषा लिखेंगे कि सरकारी सेवा क्या है। क्वेश्चन की डिमांड क्या है कि सेवा क्षेत्र में सरकारी प्रयास क्या किए गए हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम लिखेंगे कि सरकारी सेवा क्षेत्र क्या होता है, उसके बाद क्या प्रयास किए गए हैं उनको जानेंगे। तो, तो जब देश या राज्य की सरकारें अपने नागरिकों को काम के बदले मासिक वेतन देती हैं तो इसे सेवा क्षेत्र में सरकारी प्रयास कहते हैं। फिर उसके बाद हम लिखेंगे कि सरकारी सेवा का क्षेत्र बहुत ही व्यापक है। कैसे है, कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझाएंगे, जैसे कि प्रशासनिक सेवा, उसके बाद सैन्य सेवा, शिक्षा सेवा, स्वास्थ्य सेवा, अभियंत्रण सेवा, अभियंत्रण यानी कि इंजीनियरिंग सेवा, बैंकिंग सेवा, ये सभी। तो ये सभी क्या है, सेवा क्षेत्र में सरकारी प्रयास हैं। अब एक एक करके इनको हम <coughs> डिटेल में लिखेंगे। तो सबसे पहले हम प्रशासनिक सेवा के बारे में बताएंगे कि सरकार के वास्तविक संचालक के प्रशासनिक सेवा से संबंध अफसर ही होते हैं। यानी कि सरकारी सेवाएं जो हैं उनके वास्तविक संचालक कौन होते हैं, प्रशासनिक अफसर ही होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ही होते हैं। इन्हीं की ही बातों पर मंत्रीगण अपनी नीति बनाते हैं। किसी जिले का कलेक्टर, कलेक्टर को जिलाधीश बोला जाता है हिंदी में, कलेक्टर या जिलाधीश प्रशासनिक सेवा से ही आते हैं। क्लियर हुई ये बात? चलिए, तो एक सेवा के बारे में जान लिया। दूसरी सेवा जो है सैन्य सेवा। सैन्य सेवा को यानी मिलिट्री सर्विस को तीन भागों में बांटा गया है। थल सेना यानी कि आर्मी, जल सेना यानी कि नेवी और वायु सेना यानी कि एयरफोर्स। ठीक है, इन तीनों सेवाओं के बारे में आपने सुना ही होगा। तो इन तीनों भागों में अधिक संख्या में लोगों को नौकरी प्राप्त है, बिल्कुल है। सैन्य सेवा में देश के कई युवा कार्यरत हैं। सैन्य सेवा देश की सुरक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, तो सैन्य सेवा भी सरकारी सेवा के अंतर्गत आती है। उसके बाद हम देखें तीसरी सेवा, जिसको शिक्षा सेवा के नाम से जाना जाता है। शिक्षा सेवा <coughs> शिक्षा सेवा से हर प्रकार और हर क्षेत्र में विशेषज्ञ बनते हैं और अपनी सेवा देते हैं। ठीक है, किस तरीके से देते हैं? सैन्य सेवा हो या अभियंत्रण या डॉक्टरी या व्यापार, यहाँ तक कि शिक्षा सेवक को भी शिक्षा सेवा से ही शिक्षा मिलती है। तो शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से, यानी कि शिक्षा एक ऐसा क्षेत्र है सेवा का जिसके माध्यम से अन्य सेवा क्षेत्र चलते हैं, चाहे वो प्रशासनिक क्षेत्र हो। प्रशासनिक क्षेत्र में अधिकारी बनने के लिए आपको शिक्षा लेनी पड़ेगी, आपको डॉक्टर बनने के लिए शिक्षा लेनी पड़ेगी, आपको अभियंत्रण यानी कि इंजीनियर बनने के लिए सेवा लेनी पड़ेगी। व्यापार क्षेत्र के लिए भी आपको वाणिज्य की शिक्षा होना आवश्यक है, उसका ज्ञान होना आवश्यक है। और शिक्षा में ही आप शिक्षा सेवक बन रहे हैं, आप टीचर बन रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको शिक्षित होना आवश्यक है, यानी कि शिक्षा देने के लिए भी शिक्षा लेना आपको आवश्यक है। इतनी बात क्लियर हुई। तो शिक्षा सेवा जो है या एजुकेशन सर्विस जो है वो भी सरकारी क्षेत्र का एक भाग है। क्लियर हुई बात। अब बात करें हम चौथे क्षेत्र की, स्वास्थ्य सेवा की, यानी कि हेल्थ सर्विस की। तो गांव में प्राथमिक चिकित्सा, ब्लॉकों में रेफरल अस्पताल, जिलों में जिला अस्पताल तथा राज्य की राजधानी में अनेकानेक अस्पतालों की स्थापना से लेकर उन्हें संचालित करने का भार सरकार के कंधों पर ही है। वहां चिकित्सा के साथ साथ दवा भी मुफ्त में दी जाती है। तो इस तरीके से जो है सरकारी सेवा स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में भी आपके लिए उपलब्ध है। क्लियर हुई ये बात। चलिए <clears throat> अब देखते हैं अगली सेवा, अभियंत्रण सेवा यानी कि इंजीनियरिंग सर्विस की बात यहाँ पे की जा रही है कि किस तरीके से सरकारी क्षेत्र आपको इंजीनियरिंग सेवा देता है या अभियंत्रण सेवा प्रदान करता है। <clears throat> अब आप यहाँ पे देखें कि देश और राज्यों में जितने राजकीय सरकारी भवन हैं, जितने भी सरकारी भवन हैं, उन्हें अभियंत्रण सेवा के इंजीनियर ही बनवाते हैं। यानी कि जो भी इंजीनियर <coughs> हैं उन्हीं ने आपके सरकारी भवनों का डिजाइन तैयार किया है और बनवाया भी है। ब्लॉक भवन हो, थाना भवन हो, जिले के सभी राजकीय भवन हो, विधायकों के आवास हो या सांसदों के आवास हो, वो भी बनवाने की जिम्मेदारी या उनके मरम्मत कराने की जिम्मेदारी या उसका भार किसके ऊपर रहता है? इंजीनियर्स के ऊपर पर ही रहता है। तो किस तरीके से अभियंत्रण सेवा या इंजीनियरिंग सर्विस सरकार के अंडर में आती है वो भी अपन ने जान लिया। अब जानते हैं आखिरी सर्विस जो कि बैंकिंग सर्विस है, सरकारी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आती है। तो बैंकिंग सेवा देश के अधिकांश विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। किस तरीके से है कि व्यापारिक या औद्योगिक क्षेत्रों के विकास में बैंकों का महत्वपूर्ण हाथ होता है, बिल्कुल होता है। व्यापारिक जो है <coughs> व्यापारिक क्षेत्र हो या औद्योगिक क्षेत्र हो, किसी व्यक्ति को अपना व्यापार या उद्योग या इंडस्ट्री या कारखाना चालू करना हो तो हर व्यक्ति के पास इतनी मात्रा में पूंजी उपलब्ध नहीं होती कि वो अकेले दम पर ये काम कर पाए। वो किसका सहारा लेता है? वो बैंकिंग सेक्टर का सहारा लेता है, उससे लोन के माध्यम से यानी कि उधार के माध्यम से अपना काम चालू करता है। तो ये इन्हें वित्त सेवा भी प्रदान करते हैं। बैंकों से आम जनता भी सेवा ले सकती है। क्लियर हुई कि किस तरीके से सरकार के स्वामित्व में बैंक सेवा जो है आपके लिए उपलब्ध है और आपके लिए काम करती है, और किस तरीके से बैंकिंग सेवा से दूसरे व्यापार उद्योग भी संबंध रखते हैं। क्लियर हुई ये बात? तो इसमें हमने जाना इस क्वेश्चन के माध्यम से कि सेवा क्षेत्र का जो है भारत सरकार जो है, भारत सरकार किस तरीके से आपको सेवाएं देती है, भारत सरकार का सेवा क्षेत्र के विषय में कितना योगदान है, ये कुछ छह सेवाओं के माध्यम से हमने जाना। चलिए तो अब अपन बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। आज का क्वेश्चन नंबर 15 है जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ही है। उसमें आपसे पूछा गया है कि वर्तमान आर्थिक मंदी का प्रभाव भारत के सेवा क्षेत्र पर क्या पड़ा। अब अपन ने इसको जो है लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में लिखा था, अब अपन इसको थोड़ा बड़े रूप में लिखते हैं। कुछ पॉइंट्स के जरिए इसको समझने की कोशिश करेंगे कि वर्तमान आर्थिक मंदी का प्रभाव भारत के सेवा क्षेत्र पर क्या पड़ा। चलिए जानते हैं। तो <coughs> वर्तमान आर्थिक मंदी की चपेट में बड़े-बड़े विकसित देश तक आ गए, जिस कारण वहां के अनेकों बैंकों का दिवाला निकल गया, लेकिन लेकिन भारत पर इसका प्रभाव नहीं के बराबर पड़ा। अब क्यों पड़ा? इसका कारण ये है कि आज की अवस्था में भारत का पूंजी बाजार काफी मजबूत है, ठीक है। उसके बाद देखें कि एक तो यहाँ के इंजीनियर काफी दक्ष और सस्ते में उपलब्ध हैं, यानी कि हमारे पास स्किल्ड इंजीनियर हैं और कम वेतन पर भी दूसरे देशों में जाके काम कर लेते हैं। दूसरी ओर भारत का सूचना प्रौद्योगिकी सेवाएं यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है काफी मजबूत है और पूरे विश्व में इंजीनियर्स की यानी कि भारत के इंजीनियर्स की डिमांड है। आज एक बाह्य स्रोत के संसाधन भी बने हुए हैं, यानी कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग या आउटसोर्सिंग के रूप में भी भारत के इंजीनियर विश्व को, विश्व की दूसरी मल्टीनेशनल कंपनीज को अपनी सेवाएं दे रहे हैं। भले ही भारत की आधारभूत संरचना काफी कमजोर हो, भारत की आधारभूत संरचना यानी कि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भले ही कमजोर है, फिर भी आर्थिक मंदी का प्रभाव जो है यहाँ पर हमारे भारत देश पर बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा, यानी कि नकारात्मक दृष्टि से बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा है, थोड़ा बहुत पड़ा है। वो किस तरीके से पड़ा है कि यहाँ के जो इंजीनियर्स बाहर काम करने गए या वैज्ञानिक काम करने गए तो उनमें से कुछ को जो है रोजगार से निकाल दिया गया, तो उस तरीके से थोड़ा बहुत पड़ा लेकिन ज़्यादा नहीं पड़ा। क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि यहाँ का पूंजी बाजार मजबूत है। दूसरी तरफ भारत की अर्थव्यवस्था जो है कृषि क्षेत्र पर निर्भर है। भारत की सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या जो है कृषि क्षेत्र पर आधारित है। क्लियर हुई ये बात? उसके बाद हम देखें कि विदेशों में विदेशों में जहां <coughs> अमीरों को आत्महत्या करनी पड़ती है, वहां भारत के कुछ किसान जो है, कुछ किसान बैंकों की सख्ती के कारण और सूदखोरों के कारण आत्महत्या करने को विवश हुए हैं। लेकिन इसका कारण आर्थिक मंदी नहीं, खराब मौसम है। यानी कि जब विदेश पूरे विश्व पे आर्थिक मंदी का दौर आया, लोगों की नौकरी गई, तो विदेशों के लोग कुछ आत्महत्या करने पर भी मजबूर हो गए, लेकिन भारत के लोगों ने वो काम नहीं किया। हालांकि यहाँ पे कुछ किसानों को ऐसा देखा जाता है कि कृषि क्षेत्र में संलग्न होने के कारण, <coughs> जबकि भारत की अर्थव्यवस्था कृषि पर ही निर्भर है, तो कुछ किसानों के पिछले कुछ दिनों में आत्महत्या के मामले सामने आए थे, लेकिन लेकिन वो मंदी के कारण नहीं आए थे, वो भारत के खराब मौसम के कारण आए थे कि मौसम के कारण जो है उनकी फसल जो है उतनी मात्रा में नहीं हो पा रही थी, इसलिए उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया। लेकिन ये कदम मंदी के कारण नहीं उठाया गया। लेकिन यह कहना, आगे हम लिखेंगे कि लेकिन यह कहना सर्वथा गलत होगा कि आर्थिक मंदी का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, कोई प्रभाव हम पर नहीं पड़ा। यहाँ भी बड़े उद्योगों से कुछ लोगों को निकाला गया है, ठीक है, और वे बेकारी की चक्की में पिसते रहने को बाध्य हुए हैं। यानी बेकारी यानी कि बेरोजगारी की, जब उनको एक काम से निकाल दिया तो दूसरा काम खोजने में समय तो लगेगा ही, तो उनको भी जो है बेरोजगारी की मार सहनी पड़ी। लेकिन इनकी संख्या भी बहुत कम रही, खासकर बिहार राज्य कुछ कुप्रभावित हुआ, लेकिन बिहार राज्य में इसके ज्यादा परिणाम देखने को मिलते हैं। भारत जो है सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में विश्व स्तर पर अग्रणी है, इस कारण भारत पर आर्थिक मंदी का प्रभाव नहीं के बराबर पड़ा, क्योंकि हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत मजबूत है। हमारे देश के कई युवा इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं। सिवाय इसके कि भारत के लोगों को केंद्र और राज्य सरकारों की गलत नीतियों के कारण महंगाई की मार झेलनी पड़ी है। यानी कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के द्वारा जो नौकरियां दी जानी चाहिए उनके कारण तो <coughs> जो है हमें नौकरी नहीं मिली, तो उनके कारण तो मंदी की मार झेलनी पड़ी। लेकिन भारत के पूंजी बाजार, भारत के बहुत अच्छे कुशल इंजीनियर, स्किल्ड इंजीनियर्स के कारण और सूचना प्रौद्योगिकी पे यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के कारण, आईसीटी के कारण जो है भारत की अर्थव्यवस्था सेवा क्षेत्र के कारण जो है मजबूत बनी रही। तो इस <coughs> तो इसके जरिए जो है हमने क्या-क्या जाना कि विश्व की जो आर्थिक मंदी है उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा इसके बारे में हमने बहुत अच्छे से जाना। तो आज के सेशन में बस इतना ही। आज का जो सेशन है वो था हमारा किसका, महत्वपूर्ण क्वेश्चन का, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि आज का सेशन था एमआईक्यू सेशन का। आगे और भी नए सेशन आने वाले हैं, नए चैप्टर्स आने वाले हैं, उनसे जुड़े रहने के लिए आपको क्या करना होगा, उनसे जुड़े रहने के लिए आपको magnet brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन से जुड़ा रहना होगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे ई बुक्स, ई नोट्स भी प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हम प्रोवाइड कराते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में ये सारे टॉप कोर्सेज। तो आपको क्या करना है, आज के इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, साथ ही साथ आपको सब्सक्राइब करना है magnet brains का चैनल। और magnet brains का चैनल जो है यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Insta, Twitter and Telegram पर भी अवेलेबल है। तो चैनल से जुड़े रहिए, डेली के लाइव सेशन से जुड़े रहिए, डेली के रिकॉर्डेड सेशन से जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.